नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेरपरीचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्तो पून जानकारी को ले करके आए आज हम सभी जानते हैं पीट को साफ करने की विद्धे क्योंकि पीट का साफ होना बहुत जरूरी है पीट अगर हमारा क्लीन साफ नहीं होता है तो हमें बहुत सारी प्रोब्लेम्स का सामना करना पड़ता है जिसे हम कब्ज भी बोलते हैं तो आज हम बताएंगे सबसे पहले आपको कि कब्ज होता क्या है इसके होने के कारण क्या है और साथ में इसका निवारन क्या है यानि कि इसका इलाज क्या है क् पेट से हमारे शरीर को मैक्समुम बिमारियां होती हैं अगर हमारा पेट खराब होता है तो लगभग हर कोई अपनी लाइफ में कभी न कभी पेट साफ न होने यानि कि कबज की बिमारी का सामना करता ही है जादा तर मामलों में ये समस्या कुछी दिनों में ठीक हो जाती है पर बहुत से लोग सालों तक इसकी बज़ा से परेशान रहते हैं आज हम आपको कभज की परेशानी धूर करने के कुछ एक बड़े हैं आसान उपाए बताएंगे जिन्हें अपना कर आप इस समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं आईए सबसे पहले तो हम जानते हैं कि कभज होता क्या है कभज ऐसी स्थिती है जिसमें व्यक्ति का पेट ठीक से साफ नहीं होता है और मलत्याग करते समय कष्ट भी होता है कभज से पीडित व्यक्ति आम लोगों की तुलना में कम बार शौच करता है जहां आमतोर पर लोग दिन में कम से कम एक बार शौच करते हैं वहीं कौंस्टिपेशन का मरीज तीन या उससे भी ज़्यादा दिनों तक मलत्याग नहीं कर पाता है इस कारण से उसका पेट भारी भारी रहता है और भोजन में भी अरूची होती है उसकी कब्ज के कारण कुछ लोगों को उल्टी भी हो जाती है और सर में दर्द भी बना रहता है अब हम सबसे बड़ी समस्य आती है बहुत सारे लोगों को कि पहचान में नहीं आता है उनको कि हमें कब्ज हो गई है इसके हम लक्षन आपको बता रहे हैं जिसके सहारे आप जान सकते हैं कि आप कब्ज के गिरफ्त में आ गए हैं ठीक से अगर आपका मलत्याग न हो रहा हो या फिर लेटरिन जाते वक्त आपका पेट साफ न हो रहा हो तो आप समझे कि आप खब्ज के शिकार हो जुके हैं मलत्याग करने में तकलीप होना श्टूल यानि कि टटी या मल जो बोलते हैं इसका बहुत हाड और कम मात्रा में होना बार-बार ऐसा लगना कि अभी थोड़ा और मलत्याग करना चाहिए यानि कि आप मलत्या करतने बैठे हों फिर भी आपको संतुष्टी न हो लगे कि आपको लगा हुआ ही है लेटरिंग इसका एक मुख्य लक्षन होता है पीट में सूजन या फिर दर्द का होना इसके साथ साथ उल्टी होना अब आईए हम सभी जानते हैं कि कपज होने के कारण क्या क्या है क्यूं होता है कपज भोजन ग्रहन करने में अन्यमीत्ता यानि कि आपका कोई टाइम टेबल न हो फिक्स कि आपकब खाना खाएंगे जब मिला खा लिया फिर नहीं खाया तो फिर ये प्रोब्लेम होती है इसके अलावा बासी भोजन करना, अती विश्राम, कम शारीरिक स्रम, मानसिक तनाव यानि कि टेंसन का होना, अधिक चिकनाई वाला भोजन करना, आतों की कमजोरी यानि कि आपके आते कमजोर हैं तो भी ये समस्य आपको हो सकती है कम पानी का पीना, धुम्र पान, या फिर कैफिन द्रव्यों का सेवन करना, खाना खाते समय अधिक जल ग्रहन करना, सोभाव में अधिक उग्रता हो, या फिर गरम मसाले वाले तथा अधिक तैलिय खाना खाना भी इसका एक मुख्य कारण होता है तो सबसे पहला जो इस मामले में कदम उठाना चाहिए, वो ये आप सोच रहे होंगे कि ये तो हमें भी पता है कि हमें कब्ज हो गई है, फिर ये क्यों बता रहे हैं, ये हमारा बताने का परपस ये है, कि आप सबसे पहले इन कारणों को बंद करें, सबसे पहले तो कारणो खाएंगे लेकिन आपकी आदते जो हैं वो खराब रहेंगी तो आपको कोई फायदा नहीं होने वाला है इसलिए लक्षन के साथ-साथ हमने कारण बताया आपको कि इसके कारण क्या-क्या है इन कारणों को जानना है आपको इसलिए क्योंकि इन्हें आपको दूर करना है ताक के सहारे आप अपने कपच को दूर कर सकते हैं बहुत सारी चाहें तो हम कम चीजों में भी बता सकते हैं लेकिन बहुत सारी चीजों को बताने का मेरा मतलब यह है कि बहुत सारे लोग होते हैं जिनके पास सारी समग्रियां उपलब्ध नहीं होती हैं तो वो अल्टरनेट पर जा सके यानि कि उनके पास जो उपलब्ध है उसके सहारे वो अपने आपको स्वस्थ रख सकें सबसे पहली बात होती है कि जब भी आपके शरीर में पानी या फिर तैलिये पदार्थों की तैलिये से मेरा मतलब है कि और नहीं की कमी होती है रूखापन हो जाता है आटों में तो फिर उसमें मल आपका फंस जाता है जिसकी वजह से मल त्यागने में आपको तकलीफ होती है आई अब ध्यान देते हैं कुछ एक और शधियों पर जो की कब्ज को दूर करने में सहायक होती हैं सबसे पहली तो त्रिफला च्योन च्रिफ़्हाइब के चीजों के व को ba है वैसे तो बहुत बारा आपने सुना होगा कि त्रिफ़ै च्णा लिए मिक्स होती है हरड बहरा एंड आवला अब करना क्या है आपको कि त्रिफला चुन को चम्मच में हलके गर्म पानी से घोल लीजिए एक चम्मच ले लीजिए या फिर डेड़ चम्मच आप ले सकते हैं कुणगुने पानी में इसको घोल लीजिए और घोल करके हर रोज इसको रातरी में सोने से पहले पी लीजिए कबज की शिकायत आपको रहती है तो इसमें आपको तुरंत लाप मिलेगा कुछी दिनों में आप देखेंगे कि आपके कबज की समस्या जो है वो दूर होने लगी इसके अलावा बहुत सारे लोगों को हो सकता है कि पानी के साथ न लिया जाए तो वो लोग थोड़े से गर्म दूध में भी ले सकते हैं यहीं चोन लेकिन ध्यान रखें कि जब इस चोन को रात को लें तो दूध में चीनी ना मिलाए बिल्कुल भी ना चीनी मिलाए गुड मिक्स करें अगर आपको मीठा लेना है तो आप गुड मिक्स क गबज की तकलिफ दूर करने के लिए इसके हलावा आप मुनखका ले सकते हैं मुनखके को कैसे लेना है आठ से दस मुनखका लिजे गर्म दूध में उभाल लिजे इसको फिर उसको ठंधा होने दीजे और हर रोज उसका सेवन कीजिए आपको रहात मिलेगी मलत्यागने में स इसके साथ साथ कुछ एक चीज़ें इसी हैं जो कि खाने में अपने जरूर सामिल करने चाहिए जैसे कि पपीता पीट साफ करने के लिए बेहद लापकारी होता है इसमें जो गुण पाये जाते हैं वो पेट को साफ करने के लिए बेहद ही जरूरी होते हैं तो आप जितना ज जूस काफी उपयोगी होता है इसमें सेव का जूस पीने से आतों की अंदूरूनी सता पर बदभू और संक्रमण नाशक परत का सरजन हो जाता है और सेव का नित्य सेवन अन्य कई बीमारियों से रक्षन प्रदान भी करता है आपको हाँ अगर आपको कंश्टिपेशन ततका हालिक हो गया है तो उस कंडिशन में तो आपको हमने बताया कि पपीता लीजिए लेकिन इसके अलावा अगर आप एक से औरोज खारते हैं तो यह आपके लिए बेहद लाफकारी साबित होगा इसके अलावा आउले का चून कबज को जड़ से मिठा देता है आउला का चून चून बना करके लिया जा सकता है या फिर आउले की चटनी बना करके भी आप खा सकते हैं आउले को मुरब्वे को खाने के बाद उपर से दूध अगर आप पीते हैं तो भी आप कबज से छुटकारा पा सकते हैं टमाटर खाने से भी कबज खत्म हो जाता है खाने के साथ सल सबजी, चुलाई की सबजी, पालक की सबजी, आम, चने, दूध और शहद का मिश्रण मल त्याग बृत्ति को सरल बनाता है। हलके गर्म गुनगुने पानी में छुटकी भर नमक मिलाकर सोने से पहले पीने से भी आते साफ रहती हैं और अशुध जमा हुआ मल शोच के समय आसानी से निकल जाता है। सबजी पकाते समय उसमें लहसुन का प्रियोग करने से कबजी की संभावना कम हो जाती है। लहसुन पाचन शक्त वर्धक और गैस का शत्रू है इसलिए लहसुन का सेवन हर रोज जरूर करना चाहिए। इसके अलावा फुल गोभी, गाजर, पालक, घी और बड़ी इलाइची कबजी की परेशानी में राहत देते हैं। तो इनका भी समय समय पर सेवन करते रहना चाहिए। गाजर का रस्त निकाल कर पीना भी कबज में काफी लाब दायक होता है। हम आपको बहुत सारी चीजे बता रहे हैं दोस्तों, इसका हमारा उदेश यह है, एक बार हम आपको बता चुके हैं, पुनह रिपीट कर रहे हैं, कि हर लोगों के पास हर चीज उपलब्ध नहीं होती है। इसलिए एक किसी खास चीज को न बता करके, हम आपको क्रमशह की किन किन चीजों से सबसे पहले जिस से फायदा हो सकता था, वो चीजे हमने आपको बताई, लेकिन उसके साथ साथ आप इन चीजों का भी प्रयोग कर देते हैं, स्टार्ट डैनिक जीवन में अपने, क्योंक बहतर होता है, और एक ही चीज को हर रोज हम लोग खा नहीं सकते हैं, नहीं तो फिर दूसरी प्रोब्लेम स्टार्ट हो जाती है, इसलिए हम आपको उप्सनली ज्यादा चीजें बता रहे हैं, कि इनका रोटेशन के साथ अगर आप प्रयोग करते हैं, तो आप अपने आप को स्वस्तरक पाएंगे और आपके पेट में जो कब्ज की सिकायत है, वो भी दूर हो जाएगी, इसके हलावा काक जंगा और घी का मिश्रन हर रोज पीने से उदर रोगों का नाश होता है, पका हुआ लाल खरबूजा और तरबूज पेट को साफ करने में मदद करता है, ब कुंग और चावल की धीली गर्म खिचडी खाने से भी पेट साफ हो जाता है, हमने बताया भी आप सभी को कि आप सब खाने में जब भी लगे कि हमारा पेट जो है खराब है, तो आप खिचडी का या फिर दलिये का प्रियोग करें, और वैसे भी ना भी हो पेट खराब ना हुआ हो, तो भी सब्ताह में कोशिश करें कि एक दिन जरूर ही सुपाच्य भोजन लें, और सुपाच्य भोजन जैसे की खिचडी हो गई, दलिया हो गई, इसको हम सुपाच्य भोजन बोलते हैं, क्योंकि इनको डाइजेस करने में हमारे शरीर या फिर आतों को कम महनत करन पड़ता है, यानि कि एनरजी कम लगती है, इसली ये डाइजेस हो जाता है, जिससे की हमारे मसल्स और शरीर को भी आरा मिल जाता है, जिसके बाद आप फिर सब्ताह भर तक कुछ भी खाते हैं, डाइजेस करने के लिए तयार रहता है, जैसे आपको विकली रेष्ट मिलता है, ठीक उसी प्रकार से हमारे पेट को भी रेष्ट की जरूरत होती है, तो इसको ध्यान में रखना चाहिए, इसके अलावा अगर आपके पेट में कब्ज है, तो पीपल के पत्तों का काढ़ा पीने से भी कब्ज मिट जाता है, पीपल के लाज चटक फल खाने से भी आच दाने मिला कर साबूत निगल जाते हैं आप, तो ये आपके कब्ज को दूर करने के लिए बेहद ही महत्वपून और शदी के रूप में कारे करने लगता है, नीम कड़वा होता है और संक्रम नाशक होता है, नीम के फूलों को सुखा कर पीस कर उसका चून बना लिजि और उसे हर रोज सोते समय पानी के साथ लिजिए आपके लिए बेहद लाफकारी होगा, करेले के रहस में सिंधा नमक और जीरा मिला कर पीने से भी कब्ज रोग में रहत होती है, कच्चे शलगम खाने से भी पेट साफ हो जाता है, ध्यान रखें, हम वैसी चीजे बता रहे में फाइबर भरपूर मात्रा में होगा, उसमें आपके पेट को साफ करने की शमता होती है, धनिया कब्ज तोड़ने में मदद करता है, धनिये की चटनी भी लाफकारी होती है, इसलिए इसका भी प्रयोक करें, त्रिफला, अजवायन और सेंधा नमक, समान यानि कि बराब लोंग और सोंट कब्ज मिठाने के रामबार इलाज है, अधरक का रस शहद में मिलाकर पीना लाफदाई होता है, सोंट अजवायन और काला नमक बराबर मात्रा में मिश्रित करके मिश्रन तयार कर लें और एक चमच सुबह और एक चमच सोने के पुर्व पानी के साथ लाहोरी नमक और मिश्रि को बराबर मात्रा में मिलाकर पीस लीजिए और उसमें निम्बु निचोड कर सुखा लीजिए, सुखने के लिए रख दिया है आपने, इस मिश्रन को गर्म पानी के साथ लीजिए, पेट की सारी तकलीफें मिटे जाएंगी, इसके अलावा और कंद भी आप मिला करके पी सकते हैं, ये भी आपके कबज को दूर करेगा, निम्बु, अदरक और शहद का मिस्रित रस आतों को साफ कर देता है, और कबज की शिकायत को दूर करता है, अमरूद खाने से भी कबज मिटी जाता है, और अमरूद खाने के बाद उपर से बीज निकाल दें या फिर छिलके निकाल दें, अमरूद को प्राकरितिक रूप में जैसा होता है, वैसे ही कंप्लीट लिखा जाईए और उपर से दूद पी लिजे, कबज में रहात मिलेगी, इसके अलावा सूट, डालचीनी का तेल, इलाची और जीरा बराबर मात्रा मे मिला कर पीना कबज में लावदाई होता है, दालचीनी का तेल और शकर चीनी में मिला कर पीने से भी कबज दूर होता है, यह चून अजिन्ड की तकलीफ में रहात देता है, तुलसी के पत्ते, अनार, लीची, काजू, टमाटर, मतर, खीरा, बादाम, खजूर, पका हुआ क मिला, दही के साथ, हिंग, गेहुं के पोधे के रस, संतरा, मेथी, गोमूत्र, केसर, अंजीर, दूद, और अंजीर, मुली के रस, मुली के हरे पत्ते, मुली के बीजों का चून और कच्चा प्याज, इत्यादी चीजें पाचन शक्ति के अनुसार, ग्रहन करने से कबज की तकलीफे दूर होती हैं, अब एक बार में आपको बताना चाहूंगा कि इतनी सारी जो चीजें हमने बताई हैं, वो इसलिए बताई हैं, ताकि समय के साथ क्या होता है, कि आप सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंडी चीजों का जैसे सेवन करने लगें, तो आपको प्रो जिसमें की कुछ एक सबजियां या फिर फल जो होते हैं, वो वरजित होते हैं, तो उनके अलावा भी दूसरे का सेवन करके हम अपने पेट को साफ रख सकें, तो इस प्रकार से अगर आप अपने खान पान को बैलेंस करते हैं, तो आपका पेट क्लीन रहेगा, कब्ज मुक जानकारी को ले करके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों